दोस्तों, कभी 317 किलोग्राम के साथ दुनिया की सबसे मोटी महिला थी, लेकिन आज इन्होंने 226 किलो घटाकर अब एक हीरोइन बन चुकी हैं। दोस्तों, अगर आपका भी वजन हद से ज़्यादा बढ़ रहा है तो Christina Philips का वेट लॉस स्टोरी आपको इंस्पायर्ड कर सकता है। उन्होंने कैसे अपना वजन कम किया, आज के इस video में हम आपको सब कुछ बताने वाले हैं। तो video को लास्ट तक देखना, कंप्लीट देखना। सो स्टार्ट करते हैं। लेकिन दोस्तों, video शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, Please video को एक लाइक जरूर देना और आप इस video को शेयर भी कर देना। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर देना। और आप एक चीज़ कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके बताना आपका वेट कितना है और आपका एज कितना है, कमेंट करके ज़रूर बताना। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं, वजन बढ़ना एक गंभीर समस्या है। बेहिसाब वजन बढ़ने के पीछे अनहेल्दी डाइट और ख़राब लाइफस्टाइल बड़ी वजह है। वजन बढ़ना जितना आसान है, उससे कहीं ज़्यादा मुश्किल इसे कम करना है। Christina Philips नाम की एक महिला भी उन लोगों में से हैं जिनका वजन बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। बढ़ते वजन की वजह से उन्हें हर काम में मुश्किल होती थी। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि दुनिया भर में ज़्यादातर लोगों के लिए वजन कम करना सबसे बड़ी चुनौती में से एक है। वजन तो आसानी से बढ़ जाता है, लेकिन शरीर को फिट और हेल्दी रखने के लिए एक्स्ट्रा वेट कम करना काफ़ी मुश्किल होता है। अगर आप भी वजन कम करना चाहते हैं और आलस या किसी वजह से आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं तो Christina Philips की यह सच्ची घटना आपको काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करेगी। दोस्तों, क्रिस्टीना अमेरिका के मिसिसिपी की रहने वाली 32 साल की महिला हैं। कभी उन्हें दुनिया की सबसे मोटी महिलाओं में से एक माना जाता था। क्रिस्टीना को कम उम्र से ही वजन से जुड़ी समस्या रही। 12 साल के उम्र में ही उनका वजन 136 किलोग्राम हो गया था। बड़े होने के साथ उनका वजन लगातार बढ़ते गया और 22 साल के उम्र में उनका वजन 317 किलोग्राम तक पहुंच गया। जाहिर है, इतनी कम उम्र में इतने वजन के साथ उनका उठना बैठना, यहाँ तक कि चलना फिरना काफ़ी मुश्किल हो गया था। 317 किलो वजन के साथ क्रिस्टीना के लिए जिंदगी बेहद मुश्किल हो गई थी। वह अपने ही घर में ठीक से चल नहीं पा रही थी। उन्होंने अपने इस कठिन एक्सपीरियंस को माई 600 IBS live नाम के टीवी शो में बताया था। कुछ कदम चलने में भी उन्हें सांस लेने में काफ़ी तकलीफ होती थी। वह खुद बाथरूम तक भी नहीं जा पाती थी और लगातार 2 साल तक वह बिस्तर पर रही। क्रिस्टीना ने बताया कि बचपन में उन्हें अक्सर भूख लगती थी, इसलिए उनके माता-पिता उन्हें अक्सर जंक फूड स्नैक्स देते थे। हालांकि उन्होंने अपने बढ़ते वजन पर कभी ध्यान नहीं दिया और जंक फूड जारी रखी। आखिरकार उन्हें अपने वजन का एहसास हुआ और उन्होंने कम वजन करने के लिए डॉक्टर से सलाह ली। डॉक्टरों ने उन्हें गैस्ट्रिक बाईपास सर्जरी करने की सलाह दी, लेकिन पहले कुछ वजन कम करना जरूरी था। इसके बाद क्रिस्टीना ने हेल्दी डाइट ली और थोड़ा वजन कम करने में सफल रही। फिर उन्होंने सर्जरी करवाई और धीरे-धीरे उनका वजन कम होने लगा। Christina Philips का वजन घटकर अब 91 किलोग्राम हो गया है। क्रिस्टीना अपने वेट लॉस जर्नी को लेकर काफ़ी खुश हैं। उन्होंने बताया कि सर्जरी के साथ-साथ जंक फूड, ऑयली चीज़ खाना उन्होंने छोड़ दिया।
और रोज़ सुबह शाम एक्सरसाइज भी करती हैं। अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ गैस्ट्रिक बाईपास सर्जरी क्या है। दोस्तों इस मेडिकल प्रोसेस में पेट के पास एक पाउच लगाया जाता है जिसमें पाइप के जरिए छोटी आंत से जोड़ दिया जाता है। जब आप खाना खाते हो तो खाना सीधे पेट में ना जाकर इस पाइप के जरिए छोटी आंत में पचने के लिए जाता है। फिर पेट में डाइजेस्टिव एंजाइम भी उस पाउच में आ जाता है जिससे फूड डाइजेस्ट होने लगता है। इसके जरिए वजन काफ़ी तेज़ी से कम होता है। फिलहाल दोस्तों आज के video में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ video पसंद आई होगी और आप एक चीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना आपका वेट कितना है, आपकी एज कितनी है, कमेंट करके ज़रूर बताना। video को लाइक शेयर चैनल सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट video में।